हेलो गाइज, आपको पता है कि अब आईपीआर का एग्जामिनेशन काफ़ी करीब है। आपका एग्जामिनेशन 30 अप्रैल से होने वाला है और अभी से आपके पास बहुत ही कम समय बचा हुआ है। अब इस बचे हुए समय को आपको किस तरह से यूटिलाइज करना है कि ताकि आप एग्जाम में बेस्ट परफॉर्मेंस दे सके। तो सबसे पहले मैं ये कहूँगा कि आपको नया अभी कॉन्सेप्ट कोई बिल्डअप नहीं करना है। अभी तक आपने जो भी पढ़ा है उसी को वन शॉट रिवीजन कीजिए। जी हाँ, आपने जितना भी अभी तक पढ़ चुके हैं उनको रिवीजन कीजिए। आपने शॉर्ट नोट्स बनाया होगा, उन सभी शॉर्ट नोट्स को वन गो थ्रू रिवीजन कर लीजिए, क्योंकि पता है हमारे पास ह्यूज नंबर ऑफ सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं, तो बारी बारी से एक एक दो दो सब्जेक्ट करके पर डे आप रिवीजन कर लीजिए। जो भी इंपॉर्टेंट फार्मूला, स्टेटमेंट या जो बार बार क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं आपको आइडिया होगा, उन सभी को आपको रिकॉल करके जाना है। मैं बार बार यही कहूँगा कि आपको अभी कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं बिल्डअप करना है। उतने दिनों से आपने जो पढ़ा है, जो आपके पास नॉलेज है, उसी को आपको बिल्डअप करके जाना है, रिकॉल करके जाना है। यदि आप नया कॉन्सेप्ट पढ़ने के चक्कर में रह जाते हैं तो फिर आपका रिवीजन नहीं हो पाता है। किसी भी एग्जाम में सिलेक्शन के लिए आपको इस चीज़ को फॉलो करना पड़ेगा, सी पी आर। जी हाँ, कॉन्सेप्ट्स प्रैक्टिस एंड रिवीजन। मतलब सबसे पहले आपको कॉन्सेप्ट्स बिल्डअप करने हैं, उसके बाद उस पर बेसिस प्रैक्टिस करना है, फर्दर आपको रिवीजन करना है। लेकिन अभी आपको कॉन्सेप्ट्स नहीं पढ़ना है, जितना से जितना हो सके आपको सिर्फ रिवीजन करना है। अभी आपको क्वेश्चन का प्रैक्टिस भी उतना नहीं करना है, जितना से जितना हो सके इस बचे हुए पाँच दिनों में ओनली और ओनली आपको रिवीजन करना है। और यदि आप इस तरह से करते हैं तो देखिएगा आपको काफ़ी बेनिफिट्स एग्जामिनेशन हॉल में मिलने वाला है। इसमें ओनली आपसे टेक्निकल डोमेन से 60 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो काफ़ी अच्छा खासा इसमें रहने वाला है, कोई खास इशू नहीं है। और इसमें आपका फाइनल सिलेक्शन जो होगा इंटरव्यू के बेसिस पर होगा। ये सिर्फ स्क्रीनिंग टेस्ट रखा गया है, जैसे डीआरडीओ वगैरह में होता है। तो आशा करता हूं कि आपको सही जानकारी मिली होगी। यदि आप चाहते हैं कि आपको इस तरह का अपडेट मिलता रहे तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लें। एंड बेहतर एक्सपीरियंस के लिए हमारे टेलीग्राम एंड व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हैं।